तो मैं वहाँ पे गई, एटमॉस्फेयर काफ़ी सही है। JNU को लेके काफ़ी कंफ्यूजन मेरे मन में भी था कि JNU कैसा होगा, वहाँ पे प्लेसमेंट कैसा होगा। और JNU में ऐसा है कि फीस आपको सुन के मतलब सरप्राइज लगेगा कि 200 हम देते हैं हमारे सिक्स मंथ का सेमेस्टर का फी, जो कि मतलब
बस मैं कृष्णा का फादर हूँ। तो बात यह है कि कृष्णा यही Impetus Gurukul में कोचिंग लिया कर लिया था। यहाँ जो इंस्टीट्यूशन जो है Impetus Gurukul है भोपाल का, इतना अच्छा कोचिंग दिया जा रहा है, स्पेशली इन मैथमेटिक्स। पहला बात ये तो JNU को लेकर जो लोगों में, लोगों के मन में एक इम्प्रेशन है कि वो पढ़ाई नहीं हो रहा है, ज़्यादा पॉलिटिक्स हो रहा है, ये पूरा पूरी गलत है। पर आप NIMCET अगर देना चाहते हैं, एमसीए देना चाहते हैं, तो ये तो एक अच्छा इंस्टीट्यूशन है, Impetus Gurukul में आइए। मेरा जो अनुभव है, मेरा बच्ची जो कर रहा है, मुझे जो अनुभव है मैं वही बोल रहा हूँ।
और उन्होंने काफ़ी मेरे लिए सेक्रीफाइस किया है, लाइक घर पे वो उन्होंने अकेले रहते हैं, खाना वाना खुद बनाते हैं, अपना काम भी देखते हैं। फिर आने के बाद ही मेरा जो लाइफ चेंज हुआ है, मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है।
चलिए आज मैं आप, आपको अपनी एक ऐसी स्टूडेंट से मिलवाना चाहता हूं जो JNU से एमसीए कर रही है। अभी लास्ट फाइनल सेमेस्टर चल रहा है और इसके पहले प्लेसमेंट हो गया है और बच्ची कृष्णा नाम है जो कि उड़ीसा से है और अभी स्पेशली भोपाल इसलिए मिलने आई मुझसे क्योंकि Impetus Gurukul की स्टूडेंट हैं, ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों कोर्सेज को ज्वाइन किया था और JNU को लेके बहुत सारे कंफ्यूजन होते हैं कि प्लेसमेंट होता है कि नहीं, प्लेसमेंट होता है तो किस लेवल का प्लेसमेंट होता है, कैसे जाएंगे, ऐसे बहुत सारे मिसकंसेप्शन थे। तो मैंने सोचा इससे अच्छा कोई और तरीका नहीं हो सकता क्योंकि वहां की एक स्टूडेंट जब आपको वहां के बारे में बताएगी तो आप बहुत सारी चीजें जान सकते हैं। तो मैं कृष्णा सबसे पहले तो आपको इसके लिए ढेर सारी शुभकामनाएं दूंगा और कृष्णा बोलना स्टार्ट करे उसके पहले मैं कुछ चीजें बताना चाहता हूं JNU को लेके। देखिए, जब कृष्णा जिस बैच में गई थी उस समय JNU एमसीए के लिए अलग से एंट्रेंस एग्जाम लेता था। अब JNU का एंट्रेंस एग्जाम सीयूटी के थ्रू होगा और सीयूटी के थ्रू लास्ट ईयर भी बच्चे गए, फुल बैच है। अब बात करते हैं प्लेसमेंट के टर्म की। तो पहले बीच में कुछ समय था जब JNU में कम प्लेसमेंट होते थे, पर क्योंकि JNU से अब बीटेक भी एक कोर्स स्टार्ट हो गया। मैं हमेशा पहले बोलता था कि JNU में सारे जो कोर्सेज हैं यूजी और पीजी में, उसमें केवल एक ही कोर्स था टेक्निकल, वो था एमसीए। पर अब बी के इंट्रोड्यूस होने से, बीटेक के इंट्रोड्यूस होने से हुआ ये कि अब टेक्निकल कोर्सेज की एकदम से बच्चे बढ़ गए। यानी अब एमसीए वाले बच्चों को, पहले एमसीए वाली कंपनी तो आती थी, अब वो कंपनी भी जो बीटेक के लिए आती है वो भी एमसीए स्टूडेंट को कंसीडर करती है। तो ये एक जो 19 से इन्होंने बीटेक स्टार्ट किया था उसका पहला बैच था। तो आने वाले दिनों में मैं आपको एक और बात बता दूं कि JNU में प्लेसमेंट और ज्यादा बढ़ेंगे। और इन टर्म ऑफ एमसीए की बात करें तो एवरेज अगर देखा जाए इस साल के प्लेसमेंट का तो ऑलमोस्ट लगभग सारे बच्चे प्लेस हो चुके हैं, करीब करीब कुछ बच्चे बचे हुए हैं 6 से 10 के बीच में। एवरेज पैकेज की बात करें तो 6 से 20 लाख के बीच में है, मतलब एवरेज अगर हम देखें तो मिनिमम 6 और मैक्सिमम 20 तक जा सकता है और आने वाले दिनों में ये बढ़ेगा। तो मैं आप सभी बच्चों को ये बोलना चाहूंगा कि स्पेशली जो बच्चे NIMCET को टारगेट करते हैं अब NIMCET को जब आप टारगेट करते हो, और कई बार क्योंकि नंबर ऑफ सीट्स कम होती है तो ऐसे में अदर ऑप्शन क्या है, तो मैं आपको बता दूं कि अदर ऑप्शन में नंबर वन आता है JNU. इसी तरह से बीएचयू भी एक अच्छा ऑप्शन है क्योंकि बीएचयू में भी बीटेक भी है और एमसीए भी है। ऐसे ही दिल्ली यूनिवर्सिटी, डीयू या पुणे यूनिवर्सिटी। तो ऐसा नहीं है कि केवल NIMCET ही एक ऑप्शन है। दूसरी बात, कई बच्चे बोलते हैं सर हमारी फाइनेंशियल कंडीशन ठीक नहीं है। मैं उन सभी बच्चों को ये बताना चाहूंगा कि JNU एक ऐसा कैंपस है कि जहां पर आपकी फी एक तरह से मान के चलिए कुछ भी नहीं लगती, जो लगती भी है वो स्कॉलरशिप के पार्ट में आपको मिल जाती है, यानी फी की भी लेके प्रॉब्लम नहीं है। पर आप याद रखिए, अगर आप एमसीए टारगेट कर रहे हैं तो आपका टारगेट NIMCET है, एक डोमेन हो गई। दूसरा, अगर आपका टारगेट JNU है तो आपको सीयूईटी में एक अच्छा स्कोर करना होगा, उसी के साथ वजह से आपको JNU या बीएचयू या डीयू यूनिवर्सिटी मिल सकती है। तो अब आगे की बातें मैं चाहूंगा कि कृष्णा बताएं। तो कृष्णा आपको बहुत सारी डिटेल में चीजें बताएंगे। तो कृष्णा मैं जाऊंगा, जानना चाहूंगा सबसे पहले तो जब आप JNU गए तो आपको कैसा लगा, एटमॉस्फेयर कैसा था स्टडी का, आप क्योंकि आपका प्लेसमेंट भी हो गया है, बहुत अच्छी कंपनी में प्लेसमेंट हुआ, तो वो कंपनी क्या थी वो भी बच्चों को बताओ, और JNU में आपका पूरा एंटायर जर्नी कैसी रही, मैं चाहूंगा आप उसको डिटेल में बच्चों को बताओ।
Okay, hello everyone. My name is Krishna, Krishna Das, and I am from Odisha, Dhenkanal. And currently I am pursuing my master's in computer application from Jawaharlal Nehru University, New Delhi. So मैं जब JNU, actually मेरा 21 में JNU में हो गया था, तो मैं 2022 तक तो एक्चुअली मेरा NIMCET का था, तो मैं यहाँ पे एनआईटी की प्रिपेयर कर रही थी Impetus Gurukul में। फिर मैं, अ, अभी पिछले साल एक साल भी मेरे को हुआ नहीं है JNU जाते जाते, तो मैं वहाँ पे गई। एटमॉस्फेयर काफ़ी सही है, JNU को लेके काफ़ी कंफ्यूजन मेरे मन में भी था कि JNU कैसा होगा, वहाँ पे प्लेसमेंट कैसा होगा, पर काफ़ी सही है एक्चुअली, क्योंकि, अ, जब मैं गई तो पहले बात तो ये है कि इंफ्रास्ट्रक्चर काफ़ी सही है, और सबके मन में ये डाउट पहले आती है कि पॉलिटिक्स ज़्यादा होती है, पढ़ाई नहीं होती, ये चीज़ नहीं है। अ, काफ़ी बड़ा कैंपस है, 1100 एकड़ की अराउंड उसका एरिया है, तो कहीं छोटे जगह पे भी अगर पॉलिटिक्स होती है तो आपको इतना इफेक्ट नहीं करते वो चीज़। और दूसरी बात है कि प्लेसमेंट कैसा होता है, तो प्लेसमेंट काफ़ी सही जाती है, क्योंकि पहले तो JNU में बीटेक नहीं था, इस बार बीटेक का पहला बैच निकल रहा है इस बार, तो ज़्यादा कंपनियां अभी आ रहे हैं, प्लेसमेंट भी, अ, ऑलमोस्ट सभी का हो गया है एमसीए में। और JNU में दो प्लेसमेंट सेल होती है, एक तो सेंट्रल प्लेसमेंट के थ्रू होती है जिसमें बीटेक और एमसीए दोनों बैठते हैं, और एक है, होती है कि एमसीए का प्लेसमेंट सेल, उसमें सिर्फ एमसीए वाले ही बैठते हैं, उनका कंपटीशन नहीं होता है बीटेक के साथ। तो ये चीज़ें मुझे काफ़ी सही लगा। और, अम, हाईएस्ट तो इतना ही जाती है, 17 18 20 तक ही गया है इस बार हमारा। अभी थोड़े-थोड़े बच्चे अभी भी है, तो जुलाई में हमारा खत्म, खत्म होगा तो उससे पहले हो भी जाएगा।
और फीस की हम देखेंगे तो एनआईटी में काफ़ी फीस लगती है, 5 लाख तक तो आपको लोन भी करना पड़ता है। और JNU में ऐसा है कि फीस आपको सुन के मतलब सरप्राइज लगेगा कि 200 हम देते हैं हमारे 6 मंथ का सेमेस्टर का फीस, जो कि मतलब बहुत ही कम होता है। और हॉस्टल का तो फ्री ही रहता है। पर मंथ आपको सिर्फ फूडिंग का बिल ही देना पड़ता है, यही होता है मतलब JNU का एक फीस जो हम देते हैं। वो भी लाइक हमको मिलती है पर मंथ 2000 स्कॉलरशिप मिलती है, तो उसमें भी मतलब हो जाता है। तो फीस का तो लाइक पूरा ज़ीरो ही है मान के चलो। और वही यही है प्लेसमेंट। और लाइक 24/7 आपको लाइब्रेरी का भी मिल जाता है हमेशा, आपको ऐसा नहीं कि लड़कियों के लिए बंद हो जाता है हॉस्टल, पूरा फ्रीडम ही मिलती है वहीं पे। पढ़ाई का भी काफ़ी सही है, प्रोफेसर लोग काफ़ी अच्छे अच्छे वहाँ पे हैं और हमेशा सपोर्ट ही रहता है सर लोग से भी वहाँ से। तो पढ़ाई का तो मुझे वो दिक्कत नहीं लगी क्योंकि ठीक है, सारा ठीक है, प्लेसमेंट भी हो जाता है और बच्चे आराम से। ऐसा है कि कोडिंग का माहौल भी थोड़ा-थोड़ा अभी हमारा बनने लगा है, जो कि पहले नहीं था क्योंकि कोविड का बैच था तो ऑनलाइन चल रहा था। अभी खुलने के बाद हमारा थोड़ा-थोड़ा वो भी स्टार्ट हो गया है, तो ये सब भी है। और तो अगर आपको लाइक एनआईटी के लिए तो प्रिपेयर करो ही, वो तो सही चीज़ है। अगर नहीं मिल रहा है, अगर सीयूईटी के थ्रू जाना है तो मैं तो बोलूँगी कि JNU काफ़ी अच्छा ऑप्शन है, क्योंकि आपको तो एक फ़ीस नहीं लग रही है, ऊपर से 3 साल का एमसीए है, यहाँ पे 2 साल का एमसीए, तो 1 साल बच भी जा रहा है और प्लेसमेंट हो रहा है, अच्छा खासा जा रहा है, क्योंकि बीटेक का ऐड होने के बाद ऊपर से स्ट्रेंथ भी काफ़ी बढ़ गई। हमारे ब्याज से पहले एमसीए का स्ट्रेंथ था 25 से 27 ही था, इस बार लाइक 60 के अराउंड हमारा स्ट्रेंथ है। 55 हमारे बैच में थे और हमारे जूनियर में 60 बच्चे रह गए हैं, तो स्ट्रेंथ भी काफ़ी अच्छा है। और एमटेक डेटा साइंस करके भी एक कोर्स ऐड हुआ है, तो स्कूल ऑफ कंप्यूटर साइंस में हमारे एमसीए, एमटेक डेटा साइंस और एमटेक वाले आ जाते हैं और स्कूल ऑफ इंजीनियरिंग में बीटेक वाले आ जाते हैं। तो टेक्निकली ये जो चीज़ें काफ़ी डेवलप हो रही है JNU में, अभी हमारे बैच में तो प्लेसमेंट काफ़ी सही गया है, नेक्स्ट साल में भी अच्छा जाएगा। तो अगर आप इतना प्रेशर ना लो के NIMCET के लिए भी एग्ज़ाम दो और सीयूईटी के भी एग्ज़ाम दो, अगर नहीं हो रहा है तो JNU भी काफ़ी अच्छा ऑप्शन है, क्योंकि आप कहीं पे भी जाओगे तो लास्ट में मेहनत ही आपको रंग दिलाएगी। तो ऐसा नहीं कि सिर्फ एनआईटी जाने से हो जाएगा। तो अगर नहीं हो रहा है तो JNU काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। और बस यही।
तो देखिए, अभी कृष्णा ने आपको बहुत सारी बातें बताई। मैं आपको बताना चाहूंगा कि कृष्णा ने पहले ऑनलाइन स्टडी की, उड़ीसा से थी, फिर उसके बाद भोपाल आके भी पढ़ाई की। ड्रीम यही था, कई बच्चों का ड्रीम होता है और कोई गलत भी नहीं है कि एनआईटी ही जाना है। जब JNU में सिलेक्शन हुआ तो भी एक मन था कि सर एक बार और ट्राई करें, ट्राई किया, बाई चांस जो एनआईटी अगरतला मिला था, अगरतला लेने की जगह मेरा सजेशन ये था कि एनआईटी की जगह आप एक काम करो JNU चले जाओ। वो फिर फाइनली JNU गई, एक अच्छा प्लेसमेंट भी लिया।
तो और दूसरी कई सारी चीजें आपके सामने बताई उसने कि नंबर वन कि एक तो फी नहीं के बराबर है, दूसरा कैंपस बहुत अच्छा है, और सबसे अच्छी बात यह हुई है JNU में कि अब टेक्निकल कोर्सेज बढ़ गए हैं, बी बढ़ गया है, एमटेक बढ़ गया है और एमसीए भी हो गया। इसलिए इन टर्म ऑफ प्लेसमेंट आने वाले दिनों में बहुत अच्छे प्लेसमेंट होने वाले हैं। तो अगर आप लोग NIMCET के साथ साथ सीयूटी भी टारगेट कर रहे हैं तो मैं एक चीज बोलूंगा कि सीयूटी को भी बहुत सीरियसली देना है और साथ में सीयूटी के लिए कुछ पढ़ाई अलग से नहीं करना। जो NIMCET की पढ़ाई कर रहे हो, अगर NIMCET की टॉप पढ़ाई कर रहे हो तो सीयूटी में भी टॉप रैंक आएगी। अच्छा कृष्णा, आपका क्योंकि आप इम्पीटस से जुड़े थे, पहले ऑनलाइन पढ़ा, फिर आपने क्लासरूम भी पढ़ा, वो भी इम्पीटस की भी जर्नी कैसे रही? कई बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि ऑनलाइन में पढ़ाई हो पाएगी कि नहीं हो पाएगी या क्लासरूम ही होना चाहिए। आपने दोनों एक्सपीरियंस लिए, वो भी बताइए बच्चों को।
तो पहले तो मैं 21 में लाइक मेरा ग्रेजुएशन का लास्ट सेमेस्टर था, तो मैं उस टाइम ऑनलाइन कर रही थी, एक मंथ के लिए मैं यहाँ पे आई थी। फिर मैंने पहला अटेम्प्ट दिया था NIMCET का ग्रेजुएशन के साथ ही, तो उस टाइम मेरा 1241 ऑल इंडिया रैंक था। फिर उस टाइम कोविड चल रहा था, तो JNU का काफ़ी लास्ट में एग्जाम हुआ था, लाइक अगस्त तक उसका एग्जाम हुआ था और रिजल्ट लाइक दिसंबर में ही आया, 21 दिसंबर। उससे पहले मैंने अपना माइंडसेट कर लिया था कि मुझे और एक बार ट्राई करना चाहिए एनआईटी के लिए। अम, तो फिर मैंने अम, यहाँ पे ज्वाइन कर लिया ऑफलाइन आके। फिर उसके बाद JNU का एंट्रेंस का आ गया, मतलब रिजल्ट आ गया कि हो गया है। तो उस टाइम मैंने सर से भी बात किया, हमारे एचओडी सर थे ग्रेजुएशन में, उनसे भी बात किया, पापा से भी बोला। तो सारे ने यही सजेस्ट किया कि एडमिशन ले लो क्योंकि कोविड का टाइम है, ऑनलाइन चलेगा। और उसके बाद अ, मैंने यहाँ से मतलब प्रिपरेशन भी कर लिया, मतलब चालू कर दिया। फिर उसके बाद क्या हुआ कि मैं वहाँ पे सिर्फ ऑनलाइन सेमेस्टर ही दे रही थी, उसके वजह से मेरे को सीजीपीए का काफ़ी प्रॉब्लम हुआ JNU में, पर उसका लास्ट लास्ट तक वो वो भी सही हो गया। अम, तो यहाँ से मैंने जब तक पढ़ाई की, ऐसा भी कुछ नहीं था कि मेरे को सर अलाउ करते थे कभी मुझको JNU का कुछ देना है एग्ज़ाम वगैरह, मैं आराम से बैठ के यहीं पे भी कोचिंग में दे रही थी, यहाँ के पढ़ाई भी कर रही थी। फिर NIMCET का मैंने एग्ज़ाम भी दिया और लास्ट लास्ट तक यही हुआ कि अगरतला तो मिल रहा था, तो सर का एडवाइस ये था कि तुम अभी एनआईटी जाओगे, वहाँ पे ट्वेंटी फाइव को तुम्हारा ख़त्म होगा, अभी तुम्हारा ट्वेंटी वन ट्वेंटी थ्री JNU मतलब चल रहा है, तो दो साल वैसे बच जाएगा। और अम, वही सर के सजेशन के हिसाब से मैंने JNU ज्वाइन किया और अभी तो मुझे एक साल भी नहीं हुए है, मैं यहाँ से फिर से आगे, मैं काफ़ी खुश हूँ इस चीज़ के लिए।
तो देखिए, जैसे कृष्णा ने बताया, क्योंकि बाई चांस की बात थी, ऑनलाइन उस समय पढ़ाई हो रही थी, तो मैंने कहा एक बार ट्राई करके देखो। उसने NIMCET की पढ़ाई के साथ JNU की भी पढ़ाई कंटिन्यू की, सेमेस्टर की भी दिया JNU का। यह अलग बात थी क्योंकि दोनों पे फोकस होने की वजह से थोड़ा परसेंटाइल बिगड़ा, बट क्योंकि इम्पीटस के स्टूडेंट को मेहनत करने की आदत होती है एज यूजुअल, तो कृष्णा ने मेहनत की, पॉइंटर भी सुधारा, प्लेसमेंट भी लिया और अब JNU से फाइनली अब एक बार फिर वापस जाने वाली है और जुलाई तक इसकी डिग्री कंप्लीट हो जाएगी। इन बिटवीन मई से इंटर्नशिप कंपनी में चालू हो जाएगी। तो देखिए, ये कुछ चीजें हैं जो इंपॉर्टेंट है। तो JNU को लेके जितने भी आपके मिसकंसेप्शन है, मैं आपको बोलूंगा आप बिल्कुल बाहर निकाल दीजिए। जो पॉलिटिक्स हमें न्यूज में दिखाई जाती है, एक्चुअल में उतना होता नहीं है जितना हमें दिखाया जाता है। बहुत बड़ा कैंपस होता है, बल्कि कई बार ऐसा होता है जैसे अभी कृष्णा ने मुझे बताया था कि पापा फोन करके पूछते थे कि JNU की न्यूज सुनी, पर इनको भी नहीं पता होता था। आप सोच लीजिए कि जो हम मीडिया से कई बार सुन रहे होते हैं वो कई बार मिसकंसेप्शन भी हो सकते हैं। और मैं एक और बात बताना चाहूंगा कि कृष्णा के साथ कृष्णा के फादर भी आए। सोचिए, Impetus Gurukul एक ऐसा इंस्टीट्यूट है जहां बच्चा जब जुड़ता है तो कोशिश करता है हमेशा जुड़ा रहे। और मैं भी यही बोलूंगा आपसे कि आप जब जुड़े हैं तो हमेशा जुड़े रहें। तो मैं कृष्णा के फादर को भी बुलाना चाहूंगा, वो भी आपको कुछ बताएंगे कि इसकी इंटायर सक्सेस जर्नी कैसी रही, किस तरह से पढ़ाई की। तो आ,
नमस्ते, good morning to all of you. बस मैं कृष्णा का फादर हूँ। तो बात यह है कि कृष्णा यही Impetus Gurukul में कोचिंग लिया कर लिया था। दो साल के लिए, लिए वो कोचिंग लिया। And during that period she was trying for NIMCET. तो पहली बार वो एग्ज़ाम दिया था 2021 में, वो तो सक्सेस नहीं हो पाया। ऑल इंडिया रैंकिंग 1200 रखा था, 1200। Then I have advised her to once again please appear the exam and 2022 में फिर वो NIMCET का एग्ज़ाम दिया। फिर भी उनका जो ऑल इंडिया रैंकिंग 800 को आया, अच्छा रैंकिंग था, नहीं हो पाया। लेकिन यहाँ जो इंस्टीट्यूशन जो है Impetus Gurukul है भोपाल का, इतना अच्छा कोचिंग दिया जा रहा है, स्पेशल इन मैथमेटिक्स, तो बच्चा एक ट्रेंड होकर निकलता है। तो after appearing the NIMCET for the second time in 2022 उनको ऑप्शन मिला, एक JNU का एक एग्जाम आया था अपेयर करने के लिए, इंटरव्यू। तो मैंने उनसे बोला कि JNU का इंटरव्यू अटेंड करो, वो अपेयर किया। तो fortunately she has got the seat in JNU also, JNU में उनको मिल गया। वो JNU में ज्वाइन किया 22 जुलाई में, 22 जुलाई में ज्वाइन किया और कंटिन्यू भी किया।
हाँ,
और uh, उनका पहला सेमेस्टर थोड़ा सा गलत हो गया था क्योंकि वो NIMCET का ऊपर फोकस कर रहा था। फिर भी सेकंड सेमेस्टर, थर्ड सेमेस्टर, उनके बाद फिर उनको एक ऑप्शन मिला फर्स्ट सेमेस्टर देने के लिए, वो अच्छा किया। और ये लास्ट सेमेस्टर बाकी है जुलाई में। इन द मीन टाइम उनको मिल गया, जॉब मिल गया। एक नोएडा से कंपनी में वो इंटरव्यू दिया था। प्लेसमेंट अच्छा हो रहा है JNU में। लोगों के मन में ये जो एक धारणा है कि JNU में बहुत ज़्यादा पॉलिटिक्स हो रहा है, दंगाबाज हो रहा है, पढ़ाई दे पढ़ाई नहीं हो रहा पाए, इनको बहुत ज़्यादा फोकस कर रहा है, ज़्यादा फोकस ज़्यादा फोकस हो रहा है, मीडिया में ज़्यादा एडवर्टाइजमेंट हो रहा है, हाईलाइट्स ज़्यादा हो रहा है, लेकिन पढ़ाई के जगह पढ़ाई हो रहा है। अच्छा अच्छा टीचर है, अच्छा अच्छा प्रोफेसर है, टीचिंग भी बहुत अच्छा है। हाँ, तो ये ट्राई किया, पढ़ाई किया, सेमेस्टर भी दिया, बस लास्ट सेमेस्टर बाकी है। इन द मीन टाइम जो प्लेसमेंट आ रहा है, अच्छा प्लेस प्लेसमेंट भी आ रहा है JNU में। ये 2017 या 18 में बीटेक इंट्रोड्यूस हुआ JNU में, तो अच्छा स्टूडेंट आ रहे हैं, कंपनी भी आ रहे हैं। तो ये भी फेस किया, इंटरव्यू फेस किया, इंटरव्यू फेस किया, अच्छा भी किया, उनका अपॉइंटमेंट लेटर आया भी नोएडा से कंपनी में ज्वाइन करने के लिए। In the coming May eighteen, eight, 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 eight of May वो ज्वाइन करेगा उस कंपनी से। तो मेरा कहना ये है कि जहाँ भी हो, पहला बात ये तो JNU को लेकर जो लोगों में, लोगों के मन में एक इम्प्रेशन है कि वो पढ़ाई नहीं हो रहा है, ज़्यादा पॉलिटिक्स हो रहा है, ये पूरा पूरी गलत है। पढ़ाई बहुत अच्छा रहा है, एक बहुत अच्छा कैंपस है। और एक बात है, आप जहाँ भी जाओ पहले अच्छी तरह पढ़ो, give your maximum efforts, do hard work. अगर अच्छा ही पढ़ाई करोगे, अच्छा कोचिंग लोगे, आप एक ट्रेंड स्टूडेंट होकर निकलेंगे और ज़िंदगी में जो भी आएगा, जो भी इंटरव्यू आएगा, आप अच्छी तरह का इसको फेस कर पाएंगे। तो मेरा कहना ये है कि आप NIMCET अगर देना चाहते हैं, एमसीए देना चाहते हैं, तो ये तो एक अच्छा इंस्टीट्यूशन है, Impetus Gurukul में आइए। और अगर आप चाहते हैं कि NIMCET देने के लिए, if you want to prepare yourself for NIMCET, it's all right. अगर एनआईटी में आप नहीं पा रहे हो, नहीं हो पा, नहीं हो पा रहा है, you can also try for JNU, BHU, DU, okay, क्योंकि ये सब जो कैंपस है भी अच्छा कैंपस है, हम्म, आपका कैरियर भी बन सकता है। तो ओवरऑल मेरा यही कहना है। तो JNU एक अच्छा कैंपस है, अच्छा प्लेसमेंट आ रहा है, अच्छा पढ़ाई हो रहा है। और आप जब जाएंगे, आप, आप एनआईटी में जाओ, बीएचयू में जाओ, JNU में जाओ, अच्छा ट्रेंड होकर जाओ, अच्छा पढ़ाई करके जाओ, तो you can able to face any interview, any type of placement, any type of interview you can face, because you have that confidence within you. So ऐसा एक इंस्टीट्यूशन जो है Impetus Gurukul है, जैसे अगर आप आते हैं तो ठीक है, बहुत अच्छा पढ़ाई हो रहा है, बहुत अच्छा कोचिंग हो, कोचिंग मिल रहा है, स्पेशली इन मैथमेटिक्स। मेरा जो अनुभव है, मेरा बच्ची जो कर रहा है, मुझे जो अनुभव है मैं वही बोल रहा हूँ। Special in mathematics and computer science also बहुत अच्छा कोचिंग दिया जा रहा है। यहाँ आइए, फिर आप कोशिश करिए, do your hard work, give your maximum efforts, and if you will get NIT, it's okay. If you will not get NIT, you can try for JNU, BHU and DU, etc. also. That's all about it. Thank you.
Thank you so much, आपको बहुत बहुत बधाई, क्योंकि इस बच्ची ने बहुत मेहनत की और दोनों चीज़ों को मैनेज करते हुए मेहनत की, और सब ये होता है, इसीलिए मैं बोलता हूँ कि कभी भी कोई भी लास्ट ऑप्शन जो होता है, लास्ट डिग्री होती है एक तरह से पीजी, जितनी अच्छी जगह से किया जाए उतना अच्छा है। तो आपके सामने ही देखिए आपकी बच्ची ने इतना अच्छा परफॉर्म किया। कृष्णा, मैं एक चीज़ और जानना चाहूँगा, कई बच्चे जानना चाहेंगे कि आपका कौन सी कंपनी में प्लेसमेंट हुआ और कब से आपको ज्वाइन करना है।
हाँ, मेरा इंजेनिको करके एक कंपनी है जो कि नोएडा में है और मुझे वहीं से ही मिला है और मेरा मई 8 से ही स्टार्टिंग है जॉइनिंग।
बहुत बढ़िया, वंस अगेन कॉन्ग्रेचुलेशन, आपको भी बहुत बहुत शुभकामनाएं, आप ऐसे ही आगे बढ़ो और आगे भी किसी बच्चों को कोई कंफ्यूजन होगा, डाउट होगा तो मैं जरूर कभी आपसे जरूरत पड़ेगी तो वो क्वेश्चंस के जवाब लूंगा।
Thank you
Thank you so much,
Thank you
thank you sir.
thank you.
sir, thanks a lot to everybody.
Sir पापा के बारे में भी कुछ बोलना था मुझे।
बोल दो ना।
आ, तो मैं तो ये बोलना चाहती हूँ कि लाइक मेरे पापा बहुत सपोर्टिव पहले से थे। एक तो होता है कि जीवन में गुरु होना और एक पेरेंट्स का सपोर्ट रहना चाहिए। लाइक मेरे पापा एज ए सिंगल पेरेंट्स, उन्होंने मुझे जितना सपोर्ट किया है, लाइक उड़ीसा से भोपाल, भोपाल से दिल्ली, मैं एक सिंगल गर्ल चाइल्ड हूँ उनका, पर उन्होंने कभी मुझे इत-, मतलब उसके लिए, अ, वो नहीं किया कि लड़की हो यहाँ नहीं जा सकते, वहाँ नहीं जा सकते। हर चीज़ के लिए फ्रीडम दिया। और लाइक बहुत बोलते हैं लोग, तो बोलते हैं कि लड़की है वहाँ पे क्यों जाके पढ़ाई कर रही है, यहाँ पे क्यों नहीं कर रही है, उसकी चाची की बेटी तो यहीं से की, मौसी की बेटी तो यहीं से की। पर फिर भी उस टाइम में भी मेरे पापा इतने सपोर्ट किए। सबका बात ऐसा था कि, अम, जो बोलना है उनको बोलने दो, तू बस पढ़ाई कर अच्छे से, वो चीज़ तू अपने माइंड में मत ले। और उन्होंने काफ़ी मेरे लिए सेक्रीफाइस किया है। लाइक घर पे वो उन्होंने अकेले रहते हैं, खाना वाना खुद बनाते हैं, अपना काम भी देखते हैं और मुझे भी बाहर छोड़ते हैं पढ़ाई करने के लिए। तो इस चीज़ के लिए मैं बहुत ग्रेटफुल हूँ। और सर साहब के लिए तो मैं बहुत ही ज़्यादा, क्योंकि यहाँ पे इम्पेटस आने के बाद ही मेरा जो लाइफ चेंज हुआ है, मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है। और हमारे ग्रेजुएशन में हमारे दिलीप सर थे चोड़ी, उन्होंने भी मुझे एमसीए के दौरान उन्होंने मुझे काफ़ी, अ, लाइक, अ, एडवाइस किया है कि ये कोर्स करो, वो कोर्स करो। तो प्ला-, प्लेसमेंट में मुझे काफ़ी सपोर्ट मिला है उन लोगों से। तो मैं इस चीज़ के लिए बहुत थैंकफुल हूँ। Thank you so much sir, thank you Baba.
Thank you बेटा कृष्णा, जो आपने अभी बात बोली बहुत अच्छी बात बोली। एक पेरेंट्स का सपोर्ट बहुत बड़ा होता है, क्योंकि आप सिंगल चाइल्ड हो, मदर नहीं है, उसके बाद भी पापा ने आपको कभी कोई कमी फील नहीं होने दी, बहुत अच्छे से परवरिश की और इतनी दूर से आपको हर जगह भेजा, और आज उनके चेहरे पे वो खुशी दिखती है। मतलब जब आप भोपाल आ रहे थे और उन्होंने बोला मैं मुझे भी आना है, तो मुझे बड़ा खुशी हुई कि नहीं, देखिए इसे बोलते हैं अचीवमेंट। और हर माँ बाप को एक ही चीज़ की खुशी होती है कि उनके बच्चे कुछ अच्छा कर जाएं। तो जो आपने अभी किया, अभी तो ये स्टार्ट है, अभी बहुत कुछ करना है। और अभी जो चीज़ आपके पापा ने आपके लिए किया, अब आपको उनको अपने साथ रखते हुए वो सब करना है जो वो चाहते हैं या जो सोचते हैं आपके लिए। Once again all the best and congratulation.
और एक बात सही है सर, ये इम्पेटस आने के बाद उनका कॉन्फिडेंस लेवल और ज़्यादा भी बढ़ गया है। This is an universal truth.
Thank you.
बस, थैंक यू.